हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं सब फिट एंड फाइन होंगे। मैं Masood Mehdi Rizvi, आपका दोस्त, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel TM Tech. तो फ्रेंड्स, आज के इस video में हम आपको ac mein gas charging करना दिखाएंगे। अगर आप सीखना चाहते हैं या जानना चाहते हैं कि ac mein gas kaise charging होती है तो इस video को बिना स्किप किए देखिएगा, काफ़ी काम आने वाला video है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सिर्फ यही कहना चाहूँगा, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लिए, क्योंकि हम इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ आप लोगों के लिए लाते रहते हैं। तो फ्रेंड्स, बिना देरी किए आइए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो और आपको दिखाते हैं कि ac mein gas kaise चार्ज होती है और किन-किन बातों का आपको ध्यान रखना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। तो फ्रेंड्स, ac mein gas charging करने से पहले सबसे पहले हमको वैक्यूम करना होता है। जैसा कि आप सबको मालूम है कि ac mein gas जब ही चार्ज की जाती है, या तो एसी से गैस लीक की हो या हमारा कंप्रेसर ख़राब हुआ हो और कंप्रेसर को हम चेंज कर रहे हो, तभी ac mein gas डलती है। एसी में कभी गैस ख़त्म नहीं होती है। सबको बताना चाहता हूँ इस video के ज़रिए से, बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं, काफ़ी कस्टमर मिलते हैं, वो बोलते हैं क्या ac mein gas ख़त्म हो गई है? तो ख़त्म नहीं होती है, जब तक आपके एसी में लीकेज नहीं होगा एसी से गैस कहीं नहीं जाएगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर एसी में गैस लीक हुई है तो लीक रिपेयर करेंगे। जैसा कि इसमें हम लोग ने इंडोर को चेंज किया है, इंडोर ख़राब हो गया था, इंडोर चेंज किया है, तो हम लोग gas charging कर रहे हैं। gas charging से पहले पूरा वैक्यूम करेंगे। वैक्यूम बहुत ज़रूरी होता है एसी में वैक्यूम करना, क्योंकि होता क्या है फ्रेंड्स, अगर लीकेज है या इंडोर चेंज कर रहे हैं तो जैसे ही आप पाइप को डिस्कनेक्ट करते हैं तो बाहर की जो एयर है, मॉइस्चर है, ऑयल है, ये सारी चीज़ें हमारे सिस्टम के अंदर चली जाती हैं। तो वैक्यूम करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप वैक्यूम करते हैं तो जितना भी उसमें एयर है, मॉइस्चर है, कोई भी गंदगी है, ये वैक्यूम पंप हमारा पूरे एसी के सिस्टम से बाहर निकाल लेगा। और इसके बाद हमारी जब उसके अंदर गैस चार्ज होगी तो पूरे सिस्टम में सिर्फ गैस चलेगी और गैस की जो परफॉर्मेंस होगी वो अच्छी रहेगी। तो जाहिर सी बात है कि हमारा एसी भी अच्छा कूल करेगा और हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इसलिए फ्रेंड्स, वैक्यूम करना बहुत ज़रूरी है। इस सिस्टम को हमने वैक्यूम पे लगा दिया है और हमारा ये वैक्यूम हो रहा है। इसमें ये हमने मिनीफोल्ड गेज लगाया हुआ है जिससे हमें बताता रहेगा कि हमारा वैक्यूम हो रहा है। वैक्यूम कम से कम 15 से 20 मिनट करना चाहिए। अगर आपके पास टाइम ज़्यादा है तो आप ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन 15-20 मिनट अगर आप कर लेंगे तो परफेक्टली आपका वैक्यूम हो जाएगा। और वैक्यूम जब लगाएं तो उसको बीच में नॉब को बंद करके देख लें कि कहीं से कोई लीकेज अगर होगा तो हमारा वैक्यूम ब्रेक हो जाएगा और फिर हम लीकेज को ढूंढेंगे।
तो अब ये पूरा सिस्टम हमारा वैक्यूम हो रहा है। वैक्यूम 15-20 मिनट करेंगे, उसके बाद हम इसमें गैस चार्ज करेंगे। जितना भी एसी के अंदर मॉइस्चर होगा या कोई गंदगी होगी, ये हमारा वैक्यूम पंप इसको सब कुछ बाहर निकाल लेगा, ताकि हमारी जो जब हम गैस चार्ज करेंगे तो गैस अच्छे से चलेगी। अगर उसके अंदर कोई और एयर होगी, मॉइस्चर होगा, तो हमारा जो एसी है वो परफेक्टली काम नहीं करेगा। और यहाँ पर आपको दिख रहा है ये निडल हमारी ज़ीरो से नीचे है, इसका मतलब वैक्यूम हमारा अच्छे से हो रहा है। और जब हम वैक्यूम करने के बाद गैस चार्ज करेंगे तो यही निडल हमारी बढ़ना शुरू हो जाएगी, गैस चार्ज होना शुरू हो जाएगी। तो फ्रेंड्स वैक्यूम ज़रूर करें। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग अच्छे से वैक्यूम करेंगे। वैक्यूम करने के बाद अब हम हमारा लगभग 15 से 20 मिनट हो चुका है, अब हम gas charging करेंगे। gas charging करने के लिए सबसे पहले इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि जब आप वैक्यूम करने के बाद फर्स्ट लाइन चार्ज करें और तो कम से कम अगर मान लिए फॉर एग्ज़ाम्पल एक किलो गैस पड़नी है, डेढ़ टन का स्प्लिट एसी है, एक किलो गैस पड़नी है या 700-800 ग्राम जो भी गैस पड़नी है, कम से कम 50% गैस आप लिक्विड फॉर्म में ही डालें। पूरे सिलेंडर को आप उल्टा कर लें और उसके बाद उसकी जो वॉल है वॉल को खोल दें और ये हमारी गैस इसके अंदर जाना शुरू हो जाएगी। जब हमारी लिक्विड फॉर्म में पूरी गैस जाएगी तो हमारे जो सिस्टम के अंदर है कोई भी वेपर नहीं बन पाएगा, एयर नहीं बन पाएगी और अच्छे से हमारी गैस चार्ज होगी, जैसा कि आपको दिख रहा है। और थोड़ी सी हमने गैस चार्ज कर दी है और गैस चार्ज करने के बाद जहाँ जहाँ पे जो भी जॉइंट होंगे वहाँ पर हम लीकेज फाइंड करेंगे कि ऐसा तो नहीं कहीं से कोई लीकेज हो गया हो, बाद में कोई दिक्कत आए और हमारी गैस लीक हो जाए। तो लीकेज ज़रूर देखेंगे, कम से कम 50% हमने गैस डाल ली है। अब हम लीकेज टेस्ट कर रहे हैं। लीकेज टेस्ट करने के बाद यहाँ पर एक हमने जॉइंट लगाया था क्योंकि इसकी यूनियन ख़राब थी, उसकी चूड़ी, तो हमने यहाँ पर उसको काट के जॉइंट किया था। तो यहाँ पर भी हम लीकेज को टेस्ट कर रहे हैं ताकि कोई भी डाउट ना रहे कि इसमें से लीक ना हो जाए गैस। अच्छे से हम लोग लीकेज टेस्ट करेंगे। और ऊपर आउटडोर पे भी जहाँ पर कनेक्शन होता है, जहाँ पाइप कनेक्ट होते हैं आउटडोर पे, वहाँ पर भी हम अभी चल के अच्छी तरह से देखेंगे। यहाँ पर तो कोई भी लीकेज हमको नहीं मिला है। लीकेज ज़रूर देखा करिए क्योंकि आपको मेहनत भी दोबारा से फिर से करनी पड़ेगी और पैसा भी ख़राब होगा और कस्टमर भी परेशान होगा। तो ये हमारा लीक एकदम परफेक्ट है, यहाँ पर कोई लीकेज नहीं है। अब हम आउटडोर के जो कनेक्शन है यहाँ पर फ्लेयर नट पे, इस पे भी हम लीकेज टेस्ट कर लेंगे कि कोई लीकेज नहीं होना चाहिए। थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगता है लेकिन काम परफेक्टली होना चाहिए ताकि कस्टमर को भी दिक्कत ना हो और हमारे जो पैसा हम लगा रहे हैं, ज़ाहिर सी बात है हमारा भी मेहनत और पैसा बर्बाद ना हो और किसी दूसरे का भी पैसा और मेहनत बर्बाद ना हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पर भी हमने देख लिया है, हमको कोई लीकेज नहीं निकला है और हमारा एसी बिल्कुल सही है। अब हम एसी को ऑन कर देंगे और बाकी जितनी गैस रह गई है वो धीरे-धीरे उसको चार्ज करेंगे।
ताकि पूरी जब सर्कुलेट होगी तो हमारा जो टेम्परेचर है जहाँ तक हमें गैस डालनी है वो हमें कंप्लीट करना है। एसी हमने ऑन कर दिया है और एसी हमारा ऑन हो चुका है। और जैसा कि सामने मैं खड़ा हुआ हूँ और मुझे अच्छी चिलनेस नज़र आ रही है, कूलिंग स्टार्ट हो चुकी है। अब कुछ देर चलने के बाद फिर देखते हैं और अब ऊपर चल के हम जो हमारा सिस्टम है उसमें देख लेते हैं कितना दिखा रहा है प्रेशर वगैरह। तो यहाँ पर अभी ट्वेंटी पाउंड हुआ है और कम से कम साठ से पैंसठ तक हमको गैस इसमें डालनी है। साठ से पैंसठ, डेढ़ टन का स्प्लिट एसी है या विंडो एसी है, उसमें साठ से पैंसठ पाउंड तक बैक प्रेशर दिखाता है। और जैसा कि अभी ट्वेंटी है और धीरे धीरे हम इसमें गैस बढ़ाएंगे क्योंकि हो सकता है अभी लिक्विड हमने डाला है तो धीरे धीरे ये ट्वेंटी से आगे बढ़ेगा। थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे और अगर नहीं बढ़ता है तो फिर हम इसमें धीरे धीरे गैस बढ़ा रहे हैं। तो इसमें अब हमने फिर से लाइन खोली है और गैस फिल कर रहे हैं, थोड़ी सी गैस जा रही है इसमें और लिक्विड ही अभी हम डाल रहे हैं ताकि हमारा जो एसी है वो अच्छे से कूलिंग करे और चिलनेस अच्छी रहे। और अब ये थोड़ा सा बढ़ गया है हमारा, फिफ्टी फाइव के अबव हो गया है, सिक्सटी तक पहुंच गया है और हमारी गैस भी कंप्लीट जहां तक हो चुकी है। थोड़ी देर रनिंग पे ये सिक्सटी तक आ जाएगा और जो कंडेंसिंग होती है वो भी अच्छे से हो रही है। इसका रिटर्न भी चेक कर लेंगे हम। जो हमारा हाफ का पाइप होता है वो रिटर्न होता है, रिटर्न भी अच्छी हमको मिल रही है, चिल मिल रही है, काफ़ी अच्छी रिटर्न आ रही है। इसका मतलब ये है कि हमारी गैस का काम कंप्लीट हो चुका है, गैस हमारी चार्ज हो चुकी है। बहुत अच्छी कंडेंसिंग हो रही है। जाहिर सी बात है रूम में भी चल के देखते हैं, वहाँ पे कूलिंग ज़रूर हो रही होगी और रूम का टेम्परेचर भी डाउन हो चुका होगा क्योंकि हमारी गैस पूरी तरह से चार्ज हो चुकी है। तो फ्रेंड्स रूम के अंदर हम लोग आए हैं ऊपर से नीचे और डोर खोलते ही महसूस हो गया कि हमारी गैस कंप्लीट हो चुकी है और बहुत ही अच्छे से वर्क कर रहा है, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं है और अच्छी खासी चिलनेस है इसमें। काफ़ी अच्छा इसके अंदर से फ़्लो जो निकल रहा है वो भी अच्छा है और चिलनेस भी यहाँ पर है। एक दो घंटे के बाद पूरा रूम चिल हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इसी तरह से गैस चार्ज करते हैं और वैक्यूम का ज़रूर ध्यान रखते हैं। तो उम्मीद है आपको gas charging का समझ आ गया होगा। अगर अभी भी कोई डाउट होगा तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएंगे और वीडियो अगर पसंद आए हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा।